अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां किताब से चैप्टर नंबर नाइन पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है bhulebisregeet। देखिए, सबसे पहले टाइटल का मतलब समझिए कि bhulebisregeet का मतलब क्या होता है, तब आप लोगों को मालूम चलेगा कि इस चैप्टर में कहानी क्या बताया गया है और क्या लिखा गया है। ठीक है, देखिए, bhulebisregeet का मतलब होता है वैसे गीत, वैसे गाने जिसको लोग पूरी तरीके से भूल चुके हैं, यानी कि वैसे पुराने पुराने फिल्मों के गाने, वैसे पुराने गाने जिसको लोग सुनना अभी पसंद नहीं करते, उस गाने को बोला जाता है bhulebisregeet। ठीक है, आप लोग देखे भी होंगे आजकल ब्लैक एंड वाइट, मतलब पुराने पुराने जो फिल्में हैं वो ब्लैक एंड वाइट में आता था, सिर्फ वाइट और ब्लैक कलर, कलर का दिखता था, उसमें रंगीन टाइप का नहीं रहता। अभी जिस तरह फिल्में चलती है और अभी तरह जो नया नया सॉन्ग आ रहा है, गाना आ रहा है, ठीक है, तो उसमें एकदम रंगीन दिखाई दे रहा है, हर चीज़ हर कलर का है, जो चीज़ जिस कलर का है वो चीज़ दिखाई देता है। लेकिन पहले के ज़माने का फिल्म ही अलग होता था, सिर्फ ब्लैक एंड वाइट में दिखाई देता था। ठीक है, तो अभी भी कुछ लोग हैं जो कि पुराने पुराने गाने को सुना करते हैं, पुराने फिल्मों को देखते हैं। ठीक है, तो इस चैप्टर में ये बताया गया है कि जिस तरह लोग नए नए गाने को सुनना पसंद करते हैं और जैसे ही वो पुराना हो जाता है उसको भूल जाते हैं, इन the same way इंसान की ज़िंदगी में होता है। आपसे लोगों को काम है तो लोग आपसे बहुत ही अच्छे तरीके से बात करेंगे, आपका रिस्पेक्ट करेंगे, लेकिन जैसे ही लोगों का आपसे काम निकला तो लोग जो है आपका रिस्पेक्ट करना भूल जाते हैं। आप कहीं भी जाए, कुछ भी करें, आपसे उनसे कोई मतलब नहीं है। वही वाला बात आ जाती है, अपना काम बनता और भाड़ में जाए जनता। मतलब अपना काम निकला तो आप कहाँ और हम कहाँ, आप भाड़ में जाइए। ठीक है, तो आजकल ऐसा सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है कि अगर किसी को दूसरे इंसान से काम है तो बहुत रिस्पेक्ट मिलती है उसको, ठीक है, और जैसे ही इससे काम निकलता है तो उसको लोग छोड़ देते हैं। तो वही इसी तरह का कुछ कहानी जो है इस चैप्टर में बताई गई है। मैं आप लोगों को पूरा कहानी बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले इस कहानी के लिखने वाले का नाम जानिए। bhulebisregeet नाम के मुसन्निफ़, यानी कि bhulebisregeet नाम के इस चैप्टर के जो लेखक हैं वो है shafi Jawed। ठीक है, सबसे पहले आप लोग shafi Jawed के बारे में कुछ डिटेल्स जान जाइए, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है और इसीलिए इनके बारे में आप लोग को जानना ज़रूरी है। तो देखिए, shafi Jawed की पैदाइश की बात कर ले तो पैदा हुए थे चार जनवरी उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी को मुजफ्फरपुर में। ठीक, लेकिन भले ही वो पैदा हुए थे मुजफ्फरपुर में, लेकिन उनका आबाई वतन यानी कि जो मातृभूमि था वो था गया। ये याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए shafi Jawed का आबाई वतन क्या है, और ऑप्शन में चार ऑप्शन दे देगा जिसमें गया रहेगा, तो आप लोग गया टिक लगा कर आइएगा। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। shafi Jawed का असल नाम जो है ना, यानी कि रियल नेम, वो है सैयद मोहम्मद शफ़ीउद्दीन। भले ये shafi Jawed के नाम से मशहूर हो गए, लेकिन इनका रियल नेम क्या है, सैयद मोहम्मद शफ़ीउद्दीन।
shafi Jawed जो है ना वो पटना यूनिवर्सिटी से समाजियात में एमए किए, समाजियात मतलब सोशियोलॉजी में, ठीक है, एमए किए थे। और दरभंगा से पहला अफसाना, shafi Jawed का पहला अफसाना, पहला कहानी जो है वो दरभंगा से, जिसका नाम है आर्ट और तंबाकू। shafi Jawed का पहला कहानी का क्या नाम है? आर्ट और तंबाकू, तंबाकू जो कि दरभंगा से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में प्रकाशित हुआ, यानी कि शाये हुआ। फिर से shafi Jawed का पहला अफसाना, पहला कहानी का क्या नाम है? आर्ट और तंबाकू, जो कि दरभंगा से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में शाये हुआ, यानी कि प्रकाशित हुआ, ठीक है। और इनके कुछ अफसानवी मजमुआ का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, यानी कि अफसाना कहानी की किताब का नाम। एक है दायरा से बाहर, ये के कहानी का किताब है जो कि उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ। खुली जो आँख, ये उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ था ये किताब। तारीफ़ उस खुदा की, ये भी कहानी का ही किताब का नाम है, तो ये अट्ठा उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ। वक्त के असीर, ये उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और शहर अ, शहर और मैं, ये दो हज़ार चार ईस्वी में प्रकाशित हुआ। तो ये कुछ अफसानवी मजमुए थे जो आप लोगों के बुक में दिए गए थे इसका नाम, तो आप लोग इस चीज़ को याद रख लीजिएगा क्योंकि पता नहीं किस तरह क्वेश्चन एग्जाम में घुमा कर पूछ दे, ठीक है। तो एक चीज़ और मैं बता दूं, shafi Jawed जो है ना, भले ही वो अफसाना लिखते थे, कहानी लिखता लिख मतलब उनका एक तरह से शौक़ था और कहानी लिखने में, अफसाना लिखने में वो बहुत ज़्यादा मशहूर थे, लेकिन इसके अलावा एक नज़्म निगार भी थे, ये कविता भी लिखते थे, ठीक है। और मिनी अफसाना भी लिखा करते थे। मिनी अफसाना मतलब समझते हैं, बहुत ही शॉर्ट कहानी, छोटा छोटा कहानी जो कि पाँच छः लाइन का हो, मिनी अफसाना लिखा करते थे। तो shafi Jawed एक अफसाना निगार के साथ साथ एक नज़्म निगार भी हैं, ये नज़्म यानी कि कविता भी लिखते हैं, ठीक। तो ये हो गया shafi Jawed के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को इस bhule bisre geet नाम के चैप्टर को समझाती हूँ और पूरी कहानी को बताती हूँ एकदम शुरू से, ठीक है। तो देखिए, इस चैप्टर bhule bisre geet नाम के इस कहानी, ये मत भूलिएगा, ये चैप्टर जो है वो एक अफसाना है, कहानी है, ठीक। तो इस कहानी का जो मरकज़ी किरदार, मेन कैरेक्टर है, वो है सैयद अज़ीज़ अहमद, जिस पर ये कहानी लिखा गया है। सैयद अज़ीज़ अहमद जो कि एक डायरेक्टर थे, ठीक है। जब ये डायरेक्टर थे सैयद अज़ीज़ अहमद, तो इनको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलता था, लोग इनके सामने आकर झुका करते थे, ओ my God, ये बहुत ज़्यादा खुश भी थे, आ, लोग इनको बहुत ज़्यादा मतलब रिस्पेक्ट करते थे इन, और उसके बाद से कोई भी मतलब इनसे ऊंची आवाज़ में बात नहीं करता था। लेकिन जैसे ही सैयद अज़ीज़ अहमद डायरेक्टर के पोस्ट से, डायरेक्टर के ओहदे से वो रिटायर हो गए, इनका रिटायरमेंट हो गया, तो इनकी इज़्ज़त थोड़ी कम हो गई। और धीरे धीरे देखते देखते दस साल हो गया और इन दस सालों में सैयद अज़ीज़ अहमद को तो लोग पूरी तरीके से भूल गए।
लोग ये भी भूल गए कि सैयद अज़ीज़ अहमद कभी डायरेक्टर भी हुआ करते थे, ठीक है। पूरी तरीके से सैयद अज़ीज़ अहमद को लोग भूल गए, इनको कोई रिस्पेक्ट नहीं करता था, कोई भी सम्मान नहीं करता था। यहाँ तक कि जो सबसे करीबी होता है अपनी बीवी, सैयद अज़ीज़ अहमद की अपनी वाइफ, अपनी बीवी भी इनका जो है इनका साथ नहीं देती थी, इनकी बीवी का साथ नहीं मिला। इनकी बीवी बोलती थी कि जाइए आप छोटा मोटा कोई काम ढूंढ लीजिए कम से कम, ठीक है। तो सैयद अज़ीज़ अहमद कहते थे कि नहीं, मैं डायरेक्टर के ओहदे पर, डायरेक्टर के पोस्ट पर से रिटायर हुआ हूँ। अगर डायरेक्टर के पोस्ट पर से रिटायर होने के बाद अगर मैं छोटी मोटी काम ढूंढता हूँ ना तो लोग क्या सोचेंगे, मेरी इंसल्ट होगी, ठीक है। तो इनकी बीवी कहती थी तो कब तक लेकर ढोते रहेंगे डायरेक्टरी का लाश अपने कंधे पर, ठीक है। इनकी बीवी भी इनका साथ नहीं देती थी और उसी में का था इनका बेटा, ठीक है। इनका बेटा भी इनको डांट दिया करता था सैयद अज़ीज़ अहमद को। सैयद अज़ीज़ अहमद अपने बेटे को समझाते थे कि भाई देखो, हमेशा सच्चाई और ईमानदारी के साथ ईमानदारी के साथ काम करना चाहिए, कभी भी रिश्वत नहीं लेनी चाहिए। तो इनका बेटा पता है क्या कहता कि हाँ देख ही रहा हूँ इतने सालों से तो आप बहुत सच्चाई पर रहकर और बिना रिश्वत लिए क्या कर लिए हैं हमारे लिए, ठीक है, देख ही तो रहा हूँ इतना दिन से, इतना सालों से क्या कर लिया आप हम लोगों के लिए, सोचिए। तो एक दिन जो है ना सैयद अज़ीज़ अहमद एक शादी में गए। वहाँ पर जाने के बाद पता है क्या हुआ, वो लोग जो सैयद अज़ीज़ अहमद को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट किया करते थे, बहुत ज़्यादा सम्मान दिया करते थे, जब सैयद अज़ीज़ अहमद डायरेक्टर थे, जब सैयद अज़ीज़ अहमद डायरेक्टर के पोस्ट पर हुआ करते थे, तो उस वक्त वो लोग जो सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट सम्मान किया करते थे सैयद अज़ीज़ अहमद को, आज वही लोग जो है ना सैयद अज़ीज़ अहमद को सलाम भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सैयद अज़ीज़ अहमद के दिल पर जाकर लगी और उनको उस वक्त पूरी तरीके से एहसास हो गया कि वाकई में इंसान जो है ना किसी चीज़ के लायक होता है तो लोग उसकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। किसी इंसान से लोगों को काम है तो लोग बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, सम्मान करते हैं, प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें करते हैं ताकि वो इंसान गुस्सा ना हो, अपना काम निकलवा सके वो लोग, ठीक है। और जैसे ही काम निकलता है, जब इंसान किसी चीज़ के लायक नहीं रहता तो वो उस इंसान को लोग रिस्पेक्ट देना भूल जाते हैं, सम्मान करना भूल जाते हैं, बात नहीं करते यहाँ तक कि। तो वही हुआ था सैयद अज़ीज़ अहमद के साथ। जब ये काम के लायक थे तो इनको लोग रिस्पेक्ट करते थे, बातें करते थे, लेकिन आज सैयद अज़ीज़ अहमद के पास कोई भी मतलब बोलिए तो कोई भी जॉब नहीं है, वो आ, कुछ भी नहीं कर रहे हैं, तो एक तरह से इनको लोग भूल चुके हैं, ठीक है, कोई भी इनको रिस्पेक्ट नहीं कर रहा है। तो ये चीज़ की इनको एहसास हो गई उस, उसी शादी में। और सैयद अज़ीज़ अहमद का एक दोस्त था, पुराना दोस्त, जिसका नाम था रवि रंजन, वो उसी शादी में मिल गया। तो सैयद अज़ीज़ अहमद जो है ना ये ढेर सारी बातें की अपने दोस्त रवि रंजन से। अब आप लोग जानते ही हैं जब दो दोस्त मिलते हैं, दो फ्रेंड, <laughs> ठीक है, तो क्या क्या बातें होती है, बचपन की बातें होती है, बचपन में एक साथ क्या क्या किए थे, तो वही ढेर सारी बातें जो है ना सैयद अज़ीज़ अहमद अपने दोस्त रवि रंजन से ढेर सारी बातें की है।
और उसके बाद ये अपने घर चले आए सैयद अज़ीज़ अहमद। भाई इनको तो एहसास हो गया था कि इंसान की वैल्यू तभी होती है, इंसान को लोग तभी रिस्पेक्ट करते हैं जब वो किसी चीज़ के लायक होता है। तो ये घर आए और घर आकर सोचे कि थोड़ा मैं टेलीविज़न पर, टीवी पर न्यूज़ देख लूँ कि मेरा मूड जो है वो अच्छा हो जाए। तो जब ये गए टेलीविज़न के पास, टीवी के पास न्यूज़ देखने के लिए, तो देखे कि इनका जो नवासा है वो टेलीविज़न पर लो ऑन इंटरनेट देख रहा है। जिस तरह छोटा भीम होता है, मोटू पतलू कार्टून चलता है ना, शो वगैरह, मोटू पतलू आजकल सबसे ज़्यादा बच्चे यही सब देख रहे हैं ना, मोटू पतलू का छोटा भीम और पता नहीं क्या होता है डोरेमोन वगैरह, ठीक है। जिस तरह ये कार्टून का शो चलता है, बिल्कुल उसी तरह उस वक्त लो ऑन इंटरनेट नाम का कार्टून का शो चल रहा था, ठीक। तो उनका जो नवासा है वो लो ऑन इंटरनेट देख रहा था। याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है कि बताइए सैयद अजीज़ अहमद का नवासा टेलीविज़न पर क्या देख रहा था, ठीक है। तो ऑप्शन में दिया रहता है लो ऑन इंटरनेट, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो जब सैयद अजीज़ अहमद गए तो देखे कि उनका नवासा जो है वो लो ऑन इंटरनेट टीवी पर देख रहा है। तो वो जाकर बोले अपने नवासे से कि भाई दो रिमोट, मुझको न्यूज़ देखना है, ठीक है। अब देखिए उनका नवासा जो है वो गुस्सा होकर देखा और रिमोट उठाया और फेंक कर चला गया कि लीजिए देखते रहिए। क्या इज्जत रह गई सैयद अजीज़ अहमद की। अब जो है ना सैयद अजीज़ अहमद को बहुत ज़्यादा दुख लगा कि भाई बड़े तो बड़े, बच्चे भी मेरा रिस्पेक्ट करना भूल गए हैं, ठीक है। यहाँ पर जो है ना ये बहुत ज़्यादा भावुक हो गए सैयद अजीज़ अहमद और रिमोट वहीं पर रख दिए, न्यूज़ भी नहीं देखे। और उस वक्त उनको पुराना ट्रांजिस्टर याद आया, ट्रांजिस्टर यानी कि रेडियो, जिस पर वो अक्सर bhulebisregeet नाम का प्रोग्राम सुना करते थे। तो अब ये अपना पुराना ट्रांजिस्टर ढूंढने लगे, लाइट उठाए और स्टोर रूम में चले गए ढूंढने के लिए। चारों तरफ अंधेरा था तो लाइट से ढूंढ रहे थे जलाकर कि उनको पुराना ट्रांजिस्टर मिल जाए, ठीक है। तो पुराना ट्रांजिस्टर मिल गया इनको। और एक चीज़ मैं आप लोगों को सैयद अजीज़ अहमद के बारे में बता दूँ, भूल गई बताना, कि ये सिगरेट भी पिया करते थे। तो सिगरेट पीने की वजह से इनको कोई बीमारी भी हो गई थी। डॉक्टर ने कहा था सिगरेट छोड़ देने के लिए, इनकी वाइफ भी बोली थी। तो ये कहाँ सिगरेट छोड़ने वाले हैं भाई, कोई साथ नहीं देगा, तो इनका एक सिगरेट साथ दे रहा था। ये अपना आदत लगा लिए थे सिगरेट का, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी चीज़ थी, ये सिगरेट छोड़ ही नहीं रहे थे, इनको बीमारी भी हो गई थी। तो यहाँ पर आइए, अब सैयद अजीज़ अहमद को उनका पुराना ट्रांजिस्टर मिल गया और वह उस वक्त जो है ना सुबह का साढ़े सात हो रहा था। और यहाँ पर ध्यान दीजिए, जो bhulebisregeet नाम का प्रोग्राम चलता था ना रेडियो पर, वो सुबह साढ़े सात बजे तक ही चलता था। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है कि bhulebisregeet नाम का प्रोग्राम कब तक चलता था, तो सुबह साढ़े सात बजे तक, ये पूछा भी जा, जा चुका है, तो ये याद रखिएगा। तो उस वक्त सुबह साढ़े सात बज रहा था, सैयद अजीज़ अहमद को अपना पुराना ट्रांजिस्टर मिल गया। अब वो जैसे ही ट्रांजिस्टर को ऑन किए ना bhulebisregeet नाम का प्रोग्राम सुनने के लिए, उन्होंने जैसे ही ट्रांजिस्टर को ऑन किया उसी वक्त सैयद अजीज़ अहमद की इंतकाल हो गई, उनकी मौत हो गई। क्यों मौत हुई सैयद अजीज़ अहमद की? क्योंकि वो हमेशा टेंशन में रहते थे, चारों तरफ से उनको लोग बदनाम ही करते थे, लोग चारों तरफ से इनको बोलते ही थे, कहीं से भी इनको रिस्पेक्ट नहीं मिलता था, यहाँ तक कि इनकी बीवी भी इनका साथ नहीं दे रही थी। तो ये सारी चीज़ें सोचते सोच सोचते जो है ना, टेंशन लेते लेते ये एक तरह से डिप्रेशन में चले गए थे और डिप्रेशन में जाने की वजह से ही सैयद अज़ीज़ अहमद की मृत्यु हो गई, इनकी मौत हो गई। और डिप्रेशन बहुत ही ख़तरनाक चीज़ होती है, खुदा ना करे किसी कोई इंसान जो है डिप्रेशन में जाए, ठीक है, डिप्रेशन में जाने की वजह से इंसान की मृत्यु हो जाती है और वही हुआ था सैयद अज़ीज़ अहमद के साथ। ये भी डिप्रेशन में चले गए थे और नतीज़ा ये हुआ कि इनकी मौत हो गई। तो ये था आप लोगों का पूरा कहानी और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 9 जो है वो कंप्लीट होता है। एंडिंग बहुत ज़्यादा इमोशनल हुआ है, मतलब लास्ट में सैयद अज़ीज़ अहमद का इंतकाल हो गया, एंड बहुत भावुक हुआ है। जिस तरह फिल्म का एंड इमोशनल होता है कि फिल्म के लास्ट में कोई कोई फिल्म होता है ना कि लास्ट में हीरो ही मर जाता है, लास्ट का जो एंडिंग होता है वो इमोशनल भावुक हो जाने वाला होता है। बिल्कुल उसी तरह इस कहानी का भी एंडिंग जो है ना बहुत ज़्यादा इमोशनल है, क्योंकि इस चैप्टर इस कहानी का जो मरकज़ी किरदार, मेन कैरेक्टर जिस पर ये कहानी लिखी गई है, उसी का लास्ट में मौत हो गई, तो थोड़ा इमोशनल लगता है, बट कोई दिक्कत नहीं है। तो यहीं पर हो जाता है आप लोग का चैप्टर नंबर 9 कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है अपने पड़ोसियों, अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब कर लेने के बाद आप लोग को बेल आइकन यानी कि घंटी दिखाई देगी, उसको तो दबाना आप लोग भूलिएगा ही मत। जब आप लोग घंटी दबाएंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो ऑल पर आप लोग को क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।